Dear Student, जैसा कि आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होगा कि अब मैं इधर आधुनिक इतिहास का step by step topic wise लेकर के आप लोगों के सामने चैप्टर प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो इसके पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था, चूँकि आधुनिक इतिहास की जो शुरुआत होती है वो आधुनिक इतिहास की शुरुआत अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात होती है। तो इसके पहले हम लोगों ने अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ा और उस अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था, तो उसमें हम लोगों ने व्याख्या किया था कि तात्कालिक कारण, मेन कारण क्या था। उसके पहले भारतीयों के मन में बहुत सारे सामाजिक कुरीतियाँ या सामाजिक कारण कह सकते हैं, आर्थिक कारण कह सकते हैं, सैनिक कारण कह सकते हैं, प्रशासनिक कारण, तो ये सारी चीज़ें भारतीयों के मन में एक तरीके से दबी हुई थीं। और उसी के बाद आपका तात्कालिक कारण में कारतूस युक्त, चर्बी युक्त कारतूस जारी की गई, जिसके परिणामस्वरूप अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सूत्रपात हुआ। तो हम लोगों ने उसके साथ साथ ये असफलता का प्रमुख कारण क्या था, तो ये असफलता का कारण पढ़ने के पश्चात सबसे पहले ये देखा गया कि उसमें एकता एवं संगठन का क्या था, अभाव था। मतलब उस समय कोई भी ऐसा मजबूत संगठन नहीं था जो कि भारतीयों को दिशा निर्देश प्रदान कर सके। तो असफलता का कारण वगैरह भी हम लोग अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पढ़ चुके थे। उसके साथ साथ अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर लिखी गई प्रमुख पुस्तकें कौन सी हैं, ये भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन आ चुके हैं। तो एक तरीके से पूरा अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का हम लोग चैप्टर समाप्त कर चुके हैं। अब उसके बाद से आपका अगला आ जाता है राष्ट्रीय आंदोलन, और यहीं से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत होती है। और इसी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को हम लोग तीन भागों में विभाजित करके पढ़ेंगे। अब तो आप लोग हेडिंग बना लीजिएगा या चैप्टर बना लीजिएगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। चैप्टर का नाम है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। और इस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में आपका जब एक मजबूत संगठन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कर दी गई, तब जाकर के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सूत्रपात प्रारंभ हुआ। अब इसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को, indian national movement को हम लोग कितने भागों में विभाजित करेंगे, तो indian national movement को हम लोग तीन भागों में डिसाइड करेंगे, तीन भागों में इसको बांटेंगे। अब इसमें आपका जो प्रथम चरण है, पहला चरण कौन सा है, प्रथम चरण, दूसरा चरण को, दूसरा चरण है, और उसके बाद से इसको तीसरा चरण के रूप में भी हम लोग विभाजित करके पढ़ेंगे। अब इसमें तीनों चरणों में क्या-क्या हुआ ये सारा एक तरीके से व्याख्यापूर्वक हम लोग पढ़ा जाएगा। अब ये जो प्रथम चरण है, इस प्रथम चरण को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको उदारवादी युग के नाम से जाना जाता है। नोट करते चलिएगा आप लोग, क्योंकि बिना नोट किए ऑनलाइन क्लास कितना भी कर लेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं निकलता है। तो कोशिश यही रहे कि एक सिस्टमेटिक ढंग से जब तक आप लोग नोट्स नहीं बनाएंगे तब तक ये ऑनलाइन का कोई विशेष उद्देश्य या मकसद प्राप्त नहीं होता है। तो अब प्रथम चरण को किस नाम से जाना जाता है? तो प्रथम चरण को उदारवादी युग के नाम से जाना जाता है। और इस उदारवादी काल को राजनीतिक भिक्षावृत्ति का भी काल कहा जाता है। तो दूसरा पॉइंट क्या हो गया? राजनीतिक भिक्षावृत्ति का काल, भिक्षावृत्ति। और ये भिक्षावृत्ति का मतलब क्या होता है? तो भिक्षा का मतलब भीख मांगना और वृत्ति का मतलब व्यापार करना, मतलब पॉलिटिकल व्यापार या पॉलिटिकल भीख मांगने का व्यापार इस काल में होता रहता था। अब ये पॉलिटिकल भिक्षावृत्ति या राजनीतिक भिक्षावृत्ति क्यों कहा गया? क्योंकि ये जो प्रथम चरण है थ्री पी एस मॉडल पर आधारित था, थ्री पी एस मॉडल। अब ये थ्री पी एस मॉडल क्या था? तो ये थ्री पी एस मॉडल का मतलब हो गया इसमें तीन पी इन्वॉल्व हुआ करता था। कितने पी इन्वॉल्व? तीन पी। पहला आपका पी, दूसरा पी और तीसरा पी। पहले पी का मतलब क्या हो गया? तो पहले पी का मतलब हो गया प्रेयर। पहले पी का मतलब प्रेयर, दूसरे पी का मतलब क्या हो गया? पेटिशन, और तीसरे पी का मतलब हो गया प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन। तो इस तरीके से जो प्रथम चरण के जो भी नेता इन्वॉल्व थे उन नेताओं के द्वारा थ्री पी एस मॉडल अपनाया गया था। और इस थ्री पी एस मॉडल में जो भी प्रथम चरण में इन्वॉल्व उदारवादी नेता थे वो अंग्रेजों से प्रार्थना करते थे, अंग्रेजों से याचना करते थे। पी यानी कि पेटिशन, याचना करते थे, और पी यानी कि प्रोटेक्शन, यानी कि अपने, अ, प्रोटेक्शन की मांग करते थे। तो इसी वजह से यहाँ पे भी एक तरीके से प्रार्थना कर रहे हैं, याचना कर रहे हैं और अपनी सुरक्षा की मांग कर रहे हैं। मतलब पूरा देश हमारा, पूरा घर हमारा, और इस देश और घर में हमको सिर्फ दो या तीन कमरे दे दो और बाकी पे अपना राज करते रहो। तो ये भीख मांगने वाला काम हुआ कि नहीं हुआ? क्योंकि देश हमारा है, घर हमारा है, तो हमको भाई स्वतंत्रता पूर्वक अपने देश या अपने घर में रहने दो, ये कहना चाहिए। लेकिन ये लोग भीख मांगते थे कि इसी में से एक दो कमरा या एक दो रियासत हमको दे दो और बाकी क्षेत्रों में कार्य करते रहो। तो इसी वजह से इसे च-, इस चरण को थ्री पी एस मॉडल के नाम से जाना गया। अब इसमें जो प्रमुख नेता शामिल थे, ये भी क्वेश्चन आपका पूछता है कि प्रथम चरण में शामिल प्रमुख नेता कौन थे। तो प्रमुख नेताओं का नाम आप लोग लिख, लिख लीजिएगा, जिसमें आपका दादा भाई नौरोजी, पहला नाम कौन आ जाता है? तो पहला नाम प्रमुख नेता में दादा भाई नौरोजी, प्रमुख नेता नौरोजी, आप लोग पूरा लिख लीजिएगा। दूसरा नाम आपका आ जाता है मदन मोहन मालवीय, एम एम मालवीय। तीसरा नाम आ जाता है आपका W C Banerjee, W C Banerjee, जो कि I N C के क्या हुए थे, तो I N C के ये प्रथम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए थे। उसके बाद से बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी। उसके बाद से आपका अगला नाम जो आता है वो है आपका फिरोज शाह मेहता, फिरोज शाह मेहता, फिरोज शाह मेहता। उसके बाद से जो अगला नाम आता है वो है आपके इसमें शामिल गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले। तो इस तरीके से ये उदारवादी नेताओं के रूप में शामिल थे और इन उदारवादी नेताओं की प्रमुख पॉलिसी हुआ करती थी राजनीतिक भिक्षावृत्ति या उदारवादी, उदार तरीके से, नरम तरीके से अंग्रेज़ों को यहाँ से बाहर निकालना था। और इसी प्रथम चरण को थ्री पी एस मॉडल के नाम से भी जाना जाता है। तो इतना आपका पॉइंट्स इसमें बनता है। फिर एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ कि प्रथम चरण को उदारवादी युग के नाम से जाना जाता था। उसके साथ साथ प्रथम चरण को राजनीतिक भिक्षावृत्ति का भी काल कहा जाता है। उसके साथ साथ यह जो प्रथम चरण है वो थ्री पी एस मॉडल पर आधारित है और थ्री पी एस में आपका प्रेयर, पेटिशन एंड प्रोटेक्शन शामिल है। और इसके जो प्रमुख नेता इस चरण के शामिल थे उन नेताओं का नाम हमने आप लोगों को बता दिया। अब हम लोग आते हैं दूसरे चरण पे और दूसरा चरण ये है कि आपका दूसरा चरण को उग्रवादी युग के नाम से जाना जाता है। उग्रवादी युग, उग्रवादी युग का मतलब गरम दल के नेताओं का इसमें प्रभुत्व स्थापित हुआ। और ये गरम दल के जो नेता थे ये हिंसा के बल पर मारपीट करके किसी तरीके से अंग्रेजों को यहाँ से भगाना चाहते थे। तो इस कारण से इस दूसरे चरण को उग्रवादी युग के नाम से जाना जाता है। और इसमें जो शामिल प्रमुख नेता थे वो थे आपके लाल बाल पाल, लाल बाल पाल। लाल से आपका लाल, लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक, पाल से बिपिन चंद्र पाल। इसके साथ साथ इसमें और भी नेता शामिल थे जिसमें अरविंद घोष, अरविंद घोष, उसके अलावा और भी नेता शामिल थे जिसमें अश्वनी कु-, अश्वनी कुमार दत्त, अश्वनी कुमार दत्त। तो इस तरीके से ये जितने भी नेता थे ये सभी हिंसा के बल पे या हथियार के बल पे भारत को आज़ाद कराना चाहते थे। इसी कारण से इस राष्ट्रीय आंदोलन के दूसरे चरण को उग्रवादी काल या गरम दल के रूप में जाना जाता है। अब जो तीसरा चरण स्टार्ट होता है वो तीसरा चरण आपका गांधी युग के नाम से जाना जाता है।
तीसरा चरण गांधी युग। अब गांधी युग क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस तीसरे चरण में महात्मा गांधी का प्रभुत्व स्थापित हुआ और महात्मा गांधी 22 वर्षों के पश्चात 1915 में दक्षिण अफ्रीका से ये पूर्ण रूप से भारत आए और जब दक्षिण अफ्रीका से पूर्ण रूप से भारत आए तब ये एक तरीके से 1915 के बाद ये सक्रिय रूप से भारतीय आंदोलन में भाग लेना प्रारंभ किए और इनके द्वारा जितने भी आंदोलन किए गए वो तीसरे चरण में किए गए। तो सभी आंदोलन महात्मा गांधी के द्वारा अपने नेतृत्व में किया गया, इस कारण से तीसरे चरण को गांधी युग के नाम से जाना जाता है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे कि ये जितनी भी घटनाएं घटी, जैसे कि प्रथम चरण में जो भी घटनाएं घटी उसको प्रथम चरण में स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे, उसके बाद से दूसरे चरण में जो घटनाएं घटी उसको पढ़ेंगे और तीसरे चरण में तो टोटल आपका गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, दांडी यात्रा, गोलमेज सम्मेलन, भारत छोड़ो आंदोलन, जितने में भी गांधी जी ने अहमदाबाद का मिल मजदूर आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, ये सभी आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में किया गया। तो ये सारे आंदोलन को हम लोग तीसरे चरण में लेकर के जाएंगे। तो इस तरीके से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को तीन चरणों में विभाजित करके हम लोग पढ़ा जाएगा। अब आगे हम लोग प्रथम चरण में जो प्रमुख घटना घटित हुई थी वो प्रमुख घटना थी आपका बंगाल विभाजन। और इसी बंगाल विभाजन से को लेकर के मैं इस तरीके से आप लोगों को कई घटनाओं को फ्लैश आउट करूंगा जिससे पूरा कंसेप्ट आपका क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। पहले इसका मैं डायग्राम बनाऊंगा और उसी डायग्राम के आधार पे मैं आप लोगों को बंगाल विभाजन से रिलेटेड जितनी भी घटनाएं घटित हुई उसको उसी कंसेप्ट के अंतर्गत आपको जोड़ते हुए लेकर के चलेंगे। तो अब प्रथम चरण की घटना में आपका बंगाल विभाजन मुख्य रूप से पढ़ेंगे और इसके लिए हम लोग अगले क्लास में आपका, चूंकि थोड़ा सा ये लंबा वीडियो होगा बंगाल विभाजन वाला, क्योंकि इसी बंगाल विभाजन को लेकर के आपका सबसे पहला आंदोलन कौन सा हुआ था ये सोचने वाली बात है। उसके बाद से इसी बंगाल विभाजन को लेकर के कांग्रेस के बीच मतभेद उत्पन्न हुआ, ये भी मतभेद उत्पन्न हुआ तो कब हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें। इसी बंगाल विभाजन को लेकर के आईएनसी जो हिंदुओं की पार्टी कही जाती थी, इसी बंगाल विभाजन को लेकर के मुस्लिमों ने एक अलग पार्टी का निर्माण किया और वो पार्टी का क्या नाम था। उसके साथ साथ इसी आईएनसी को लेकर के, इसी बंगाल विभाजन को लेकर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन हुआ और ये विभाजन पुनः एक कब हो गया इसको लेंगे। उसके साथ साथ लास्ट में ये बंगाल विभाजन कब समाप्त किया गया, कब रद्द किया गया, कब घोषणा की गई, तो ये पूरा डायग्राम के माध्यम से ही आपको एक ही वीडियो में फुल रूप से प्रोवाइड हो जाएगा। और मैं दावा करता हूं कि अगर वो डायग्राम आप लोग देख लेंगे तो आपका एक साथ बंगाल विभाजन के साथ साथ आपकी चार पांच आपकी हेडिंग तैयार हो जाएगी। तो अब आप हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में बंगाल विभाजन को लेकर के पूरा कंसेप्ट क्लियर करने के लिए आप लोग तैयार हो जाइए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.